Hello everyone, good morning. Here this is your Tuleika Miss and this is your Maths Pitted. In this video, I am going to teach you Pace No. 63, Addition Using Number Line. Number line का use करके हम लोग Addition करना सीखेंगे. मैंने अल्रेडी Number line के बारे में बताया था. आज हम लोग Number line के उपर Add करना सीखेंगे. Help the Baby Animals Complete the Number Sentence Jumping on the Number Line. Number sentence को पढ़ना है और Baby Animal को जम्प करवा कर उसके सही जगह पर उसे पहुचाना है. See यहाँ पर एक Number line है और Number line के उपर जीरो से टैन तक Number लिखे हुए हैं. यहाँ पर आपको कोर्शन दिया हुआ है 3 प्लस 5 नमबर लाइन के उपर Add करके बताना है कि 3 प्लस 5 कितने होते हैं. नमबर लाइन पर Add करने के लिए आपको सबसे पहले जो पहले बॉक्स में नमबर लिखा हुआ है जीरो से उस नमबर तक Jump करवाना है. तो पहले बॉक्स में लिखा हुआ है नमबर 3 तो आपको जीरो से 3 पर 1 Step में Jump करवाना है. मतलब डाइरेक्ट जीरो से 3 तक आपको ले जाना है. और दूसरे Step में 1 बाइवन जम्प करके नमबर 5 तक Count करके आगे बढ़ाना है. तो पहले बॉक्स वाले को डाइरेक्ट जम्प करवाना है. उसके बाद जो नमबर लिखा हुआ है उतने बार वन बाइवन नमबर करके जम्प करवाना है. तो हम लोग पहुँचें नमबर 8 पे तो इस बॉक्स में लिख देंगे नमबर 8. सेकेंड कोश्चन 3 प्लस 7 तो सबसे पहले हम लोग फर्स्ट नमबर को देखेंगे कितना लिखा हुआ हैं और 0 से 1 स्टेप में उस नमबर तक जम्प करके ले जाएंगे. तो नमबर 3 है. इसलिए हम लोग 0 से नमबर 3 तक 1 स्टेप में पहुँचेंगे. तो नमबर 7 तो 3 से 7 स्टेप आगे बढ़ना है. 3 तो 4, 4 तो 5, 5 तो 6, 6 तो 7, 7 तो 8, 8 तो 9, 9 तो 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 7 स्टेप आगे बढ़ने के बाद मुझे मिला नमबर 10 तो 3 प्लस 7 इस इक्वाल तो नमबर 10 ओके. ना थार्ट कोशन 0 प्लस 4 इस इक्वाल तो वाट अब हम लोगों को 0 में 4 एड़ करना है. तो पहला नमबर है 0 तो 0 को 0 तक ले जाने के लिए हमें उसी जगह पर खड़े रहना पड़ेगा. मतलब फॉर्स्ट नमबर में 0 है तो हमें एक स्टेप भी आगे नहीं बढ़ना है. अब वान बाई वान स्टेप करके हम लोग चार कदम आगे बढ़ेंगे. 0 to 1, 1 to 2, 2 to 3, 3 to 4. 0 से 4 स्टेप आगे बढ़ने से मिलता है नमबर 4. तो 0 प्लस 4 इस एक्वल तू नमबर 4. Now, another example is 3 प्लस 1. तो फिर्स्ट नमबर है 3. तो 0 से 3 तक ले जाएंगे और उसके बाद है नमबर 1. तो 3 के बाद हमें एक स्टेप आगे बढ़ना है. तो 3 से एक स्टेप आगे बढ़ेंगे. तो हमें नमबर 4 मिलेगा. तो 3 प्लस 1 इस एक्वल तू नमबर 4. Okay. That's all for today. Thank you.